आशा केमोती चैनल में आपका स्वागत है पंच महाभूत स्थल वे पांच मंद जो भगवान शीव को समर्पित हैं भगवान शीव की पूजा अरागना संपूर्ण भारत में की जाती है दक्षिन भारत में भगवान शीव को पंच भूतों के अधिपती के रूप में पूजा जाता है। जहां भगवान शीव को भूत अधिपती व भूत नात भी पुकारा जाता है। नमय शिवाई यह 5 अक्षर 5 तत्वों प्रिथवी जल अगनी वाजू और अकाश का वर्नन करते हैं इन 5 तत्वों से ही श्रिष्टी का निर्मान हुआ है और यह 5 तत्व सब जगय व्यापत हैं यहां तक के मानव श्रीर में भी इनका वास होता है भगवान शिव इन 5 तत्व स्थलों भगवान शिव के प्राचीन पाच मंद्रों में की जाती है यह सभी प्रकृति के पाच तत्वों की अभी व्यक्ति करते हैं यह सभी मंदर दक्षिन भारत में स्थित हैं और हर मंदर की अपनी एक कहानी और अध्यात्मिक पहलू है अरुना चलेश्वर मंदर अग की जाती है और ना चलेश्वर मंदर भारत के सबसे ज़्यादा ब्रहमन किये जाने वाले स्थलों में से एक है यहां हर साल हजारों की संख्या में श्धालू आते हैं प्राचीन काथाओं के अनसार एक वर्देवी पार्वती ने चंचलता पूर्वक भगवान शीव से अप मलाई की पहाडियों पर एक अगनी स्थम के रूप में दिखाई दी एक अन्य कहानी के अनुसार जो के भगवान शीव के अगनी चत्तव की व्याथ्या करती है जब भगवान विश्णु और ब्रहमा जी में शेष्टा को लेकर प्रतिवाद चल रहा था तब भगवान अगने के लिए उपर की और गए जबके विश्णु जी एक बर्दान वन जोती का अंत खोजने नीचे की और गए लेकिन जहां भगवान विश्णु ने अपनी प्राज्य सविकार कर ली वहीं ब्रहमा जी ने असत्य कहा कि उनको जोती का शिखर मिल गया है इस असत्य से भ करणा के आपके पृष्वी पर नहीं कभी आपकी अराधना होगी और नहीं आपका कोई मंदर होगा अगणी पवितर्था का परतीक भी मानी जाती है यह परकाश यवं उर्चा का भी प्रतिन लिदेसव करती है इश्वर की अराधना और उनका जब करने से हमारे मन, विचा भाव और हमारे जीवन का शुद्दिकन होता है जीसु से हमारे जीवन में पवित्तरता आती है कहा जाता है अरुना चलेश्वर देव साधगों को ज्यान का प्रकाश परदान कर उनके चित्व पर कर्मों की छाप को मिटा कर उनको स्कारात्मक उठ्जा परदान करती है मंदर पूरी तरह से धार्मिक उदेश्यों को स्मर्पित है इस मंदर का इतिहास हजारों साल पुराना है और इसका उलेख पुवित्तर तमिल गरंथों में भी किया गया है यहां हर पूर्निमा पर हजारों तिर्च जात्री गिरिवल्लम पूजा करते हैं यह 14 किलोमीटर ल में चार गोपूरम हैं इन में से सबसे बड़े गोपूरम को राजा गोपूरम कहा जाता है जिसकी उचाई 217 फिट है और यह भारत में तीसरा सबसे बड़ा प्रवेश्द्वार है जै भुले बाबा की